हेलो दोस्तों, Todaystockmarket में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम ऐसे स्टॉक पर बात करने वाले हैं जो कि आईटी सेक्टर से बिलोंग करता है और आज की ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो हमें इस स्टॉक में ज़बरदस्त तरीके से हमें गिरावट देखने को मिला है। अगर बात करें दोस्तों आज की ट्रेडिंग सेशन का, तो हमें बीएसई सेंसेक्स में लगभग हमें 2000 पॉइंट का हमें गिरावट देखने को मिला है। वहीं बात करेंगे आ, तो यहाँ पे देख सकते हो कि आज की ट्रेडिंग सेशन में हमें बीएसई सेंसेक्स में दोस्तों 2000 पॉइंट का हमें गिरावट देखने को मिला है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से हमें गिरावट देखने को मिला है। वहीं बात करें निफ्टी फिफ्टी का, तो वहाँ पर भी हमें हमें लगभग 600 पॉइंट का हमें गिरावट देखने को मिला है दोस्तों। वहीं बात करें डॉ जोन का, अमेरिकन बाजार का, तो वहाँ पे भी हमें अभी भी आज के ट्रेडिंग सेशन में लाइव दिखाऊंगा दोस्तों कि ज़बरदस्त तरीके से भूचाल आया है वहाँ पे और फिर से हमें बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हमें गिरावट देखने को मिल रहा है, जिसका इम्पैक्ट हमें सोमवार को दिन देखने को मिलेगा और फिर से हमें बीएसई सेंसेक्स में लगभग हमें हज़ार पॉइंट से एबव का हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो चलिए हम दिखाता हूँ आप लोग को अमेरिकन बाजार को। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आज की वहाँ पे लाइव ट्रेडिंग है वहाँ का अमेरिकन बाजार का, और वहां पे देख सकते हो कि एक परसेंट से अधिक का हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है। अभी भी कितना गिरेगा ये बाजार कोई ठीक नहीं है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो कि 26 तारीख को डेट है, जो कि मुझे लगता है कि बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से और भी हमें थोड़ा सा गिरावट देखने को मिलेगा और एक गिरावट हमें दो परसेंट तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो मैं इसलिए बोलूँ कि सोमवार को दिन हो सकता है फिर से हमें लगभग बीएसई सेंसेक्स में दोस्तों हज़ार पॉइंट प्लस में हमें करेक्शन देखने को मिलेगा और निफ्टी फिफ्टी में भी हमें लगभग फोर हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड के अप्रोक्स में हमें गिरावट देखने को मिल सकता है। तो आप लोग चाहो तो दोस्तों अच्छे अच्छे स्टॉक खरीद के अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो, क्योंकि अगर बात करूंगा दोस्तों आज की, तो हमें आज के दिन दोस्तों Infosys के रिगार्डिंग बात करना है और आप लोग देख सकते हो कि आज की ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें दो परसेंट के अराउंड में हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है और एक करेक्शन अगले ट्रेडिंग सेशन में भी हमें देखने को मिल सकता है। तो आप लोग चाहो तो इस स्टॉक इस स्टॉक के ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो और स्टॉक फ्यूचर में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से रिटर्न देने वाला है। वहीं पिछले सिक्स मंथ की बात करेंगे तो आप देख सकते हो कि पिछले सिक्स मंथ में इस स्टॉक में लगभग हमें तीस परसेंट से एबव का हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है। वहीं बात करेंगे पिछले एक साल का, तब देख सकते हो कि पिछले एक साल में इस स्टॉक में हमें लगभग इकसठ परसेंट के अराउंड में हमें रिटर्न देखने को मिला है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है दोस्तों। वहीं बात करेंगे पिछले पाँच सालों का, तो आप देख सकते हो कि पिछले पाँच सालों में 113 परसेंट से एबव का हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। वहीं बात करेंगे इसका मैक्सिमम डे के चार्ट पैटर्न का, तो आप लोग देख सकते हो कि ज़बरदस्त तरीके से हमें लगभग यहाँ पे ten thousand seven hundred plus में हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि सारा का सारा फिगर दोस्तों परसेंटेज में है। वहीं बात करेंगे कि आज की ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में हमें कितना परसेंट का हमें डिलीवरी देखने को मिल रहा है, तो आप लोग देख सकते हो कि ज़बरदस्त तरीके से लोगों ने आज के दिन इस स्टॉक में खरीदारी किया है। लगभग हमें साठ परसेंट से एबव का हमें डिलीवरी देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। वहीं बात करेंगे इसका फिफ्टी टू लो ने हाई का, तो आप देख सकते हो कि स्टॉक हमें लगभग फाइव हंड्रेड के ऊपर ट्रेड करते हुए देखने को मिला था पिछले साल, और वहां से स्टॉक इसी साल दोस्तों जैन में लगभग फोर्टीन हंड्रेड के अप्रोक्स में हाई हमें देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। वहीं बात करेंगे इस स्टॉक का फेस वैल्यू का, तो हमें यहाँ पे दोस्तों फाइव रुपीज़ देखने को मिल रहा है। अब हम बात करेंगे इसका दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट से रिलेटेड, तो यहाँ पे देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर में ज़बरदस्त तरीके से कंपनी ने नेट प्रॉफिट शो किया है दोस्तों। वहीं बात करेंगे कि इस स्टॉक में प्रमोटर का होल्डिंग कितना है, तो आप देख सकते हो लगभग हमें तेरह परसेंट के अराउंड में हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है। क्या कोई प्रमोटर का शेयर कोई प्लेस भी है, वो भी डेटा एक बार देखने की कोशिश करेंगे। और, और आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कोई प्रमोटर का शेयर दोस्तों प्लेस हमें नहीं देखने को मिला है। तो स्टॉक काफ़ी शानदार है, आप लोग चाहो तो इस स्टॉक में एवरी गिरावट में थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी खरीद के अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। वही बात करेंगे इस स्टॉक का वैल्यूएशन का, तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन हमें लगभग फाइव लाख और थर्टी थ्री थाउजेंड प्लस में हमें देखने को मिल रहे हैं। जो कि बात करेंगे फेस वैल्यू का, तो यहाँ पे भी हमें रुपीज़ फाइव देखने को मिला दोस्तों। जो कि सेक्टर के पी रेशियो की बात करें तो यहाँ पे three one point five zero देखने को मिल रहा है, जो कि सेक्टर के पी रेशियो से इस स्टॉक का पी रेशियो काफ़ी नीचे हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। अब हम बात करेंगे यहाँ पे दिसंबर क्वार्टर का सेल्स देखेंगे कितना कंपनी ने दिखाया है, तो वो भी डेटा एक बार देखने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे दिसंबर क्वार्टर में ज़बरदस्त तरीके से हमें सेल्स देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे हमें नेट प्रॉफिट में काफ़ी अच्छा खासा हमें जंप देखने को मिल रहा है। वही बात करेंगे कि यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस कितना है कंपनी के पास, तो एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे तो यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें देखने को मिल रहा है और एवरी ईयर हमें बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हमें इंक्रीमेंट के साथ देखने को मिलता है। वहीं बात करेंगे यहाँ पे कंपनी के पास अदर लायबिलिटी लगभग हमें सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड के प्लस में हमें देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे करेंट लायबिलिटी लगभग हमें ट्वेंटी थाउजेंड प्लस में हमें देखने को मिल रहा है। जो कि बात करें फिक्स एसेट का, तो यहाँ पे कंपनी के पास फिक्स एसेट भी हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे शेयर होल्डर का। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि लगभग हमें प्रमोटर का होल्डिंग हम यहाँ पे यहाँ पे लगभग हमें प्रमोटर का होल्डिंग दोस्तों तेरह परसेंट के अराउंड में हमें देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे बात करें एफ आई की होल्डिंग की तो लगभग यहाँ पे थर्टी टू परसेंट से एबव का हमें देखने को मिला है, जो कि काफ़ी शानदार है। वहीं बात करेंगे डी की होल्डिंग की तो यहाँ पे तेईस परसेंट से एबव का हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पे बात करें पब्लिक का होल्डिंग की तो लगभग हमें इकतीस परसेंट के अराउंड में हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक काफ़ी शानदार मुझे देखने को मिल रहा है दोस्तों। आप लोग चाहो तो एवरी गिरावट में, एवरी करेक्शन में इस स्टॉक में थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी खरीद के अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। Stock long term plus short term दोनों के लिए काफ़ी शानदार है दोस्तों। हो सकता है हमें अगले ट्रेडिंग सेशन में भी इस स्टॉक में थोड़ा सा हमें करेक्शन देखने को मिलेगा। और स्टॉक की प्राइस की बात करें अगर इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल का, तो हमें दोस्तों ग्यारह सौ चालीस रुपये के आसपास हमें देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी नीचे है इस प्राइस से। लेकिन हो सकता है कि अगले ट्रेडिंग सेशन में हमें थोड़ा सा और करेक्शन देखने को मिलेगा, तो स्टॉक यहाँ तक आते हुए हमें देखने को मिल सकता है। तो आप लोग चाहो तो एवरी करेक्शन में इस स्टॉक के अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो, ताकि फ्यूचर में अच्छा खासा मुनाफा मिल सके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा प्लीज मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मेरी जो भी वीडियो आएगा नेक्स्ट उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। ओके दोस्तों, thank you, bye.